Friends, एक सौ पचास C C segment पे pulsar एक ऐसा बाइक है जो हर यंगर के बीच काफ़ी चर्चा चलता रहता है। इसीलिए आज मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हूँ bajajpulsar की और एक न्यू अवतार P one fifty. जी हाँ, आज मैं आप लोगों को Bajaj Pulsar P one fifty के एक छोटा सा वॉक अराउंड रिव्यू के साथ बताएंगे बाइक पे क्या कुछ न्यू फीचर्स मिल रहा है। फिलहाल इस बाइक के कोलकाता एक शोरूम प्राइस पड़ेगा one lakh nineteen thousand five hundred sixty five rupees and on road Kolkata के लिए प्राइस पड़ेगा one lakh forty four thousand eight hundred rupees approx. दोस्तों, फिलहाल इस बाइक पे आपको पांच कलर अवेलेबल मिलेगा और मेरे पास आज रिव्यू के लिए ब्लू कलर है। मैं स्पेशली thanks कहना चाहूंगा Aquarium Bajaj को, जिन्होंने ये बाइक मुझे रिव्यू के लिए दिए हैं। बाइक रिलेटेड और कोई भी जानकारी या ई एम आई स्कीम्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिए गए कॉन्टैक्ट डिटेल से आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel A N moto expo. अगर अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए और हमारे लेटेस्ट वीडियोस के साथ जुड़े रहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल हेडलैम्प की बात की जाए तो इस बाइक पे आपको B I functional L E D projector headlamp with L E D pilot lamp के साथ देखने को मिल जाएगा, जिसके नाइट टाइम विजिबिलिटी काफी अच्छे हैं। और इसी के साथ बाइक पे semi flexible clear lens halogen bulb type indicator offer की गई है। यहाँ पे आपको एक छोटा सा विंडशील्ड मिल जाएगा। बात करें फ्रंट सस्पेंशन की तो सामने की तरफ इकतीस एम एम टेलीस्कोपिक फॉर्क दिया गया है। और इसी के साथ फ्रंट टायर की बात की जाए तो नाइन्टी बाई नाइन्टी सेक्शन का seventeen inch front tyre two sixty M M disc के साथ मिल जाएंगे। फ्रंट व्हील पे आपको ए बी एस की सुविधा भी देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स, बात करें फ्यूल टैंक की तो यहाँ आपको एग्रेसिव एक्सटर्नल टैंक काउल दिख जाएगा, जहां काउल के ऊपर pulsar के थ्री डी एम्बलेम दिया गया है। और इसी के साथ बाइक पे चौदह लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी। यहाँ आपको एक यू एस बी चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा जिससे आप फोन चार्ज कर सकते हैं। यहाँ P one fifty की बैजिंग मिल जाएगी। बात करें ग्रैब ग्रिल की तो इस बाइक पे आपको split type sporty grab grille देखने को मिल जाएगा, जिसके क्वालिटी ऑफ टच काफी अच्छे हैं। और इसी के साथ बात करें टेल लैंप की तो पीछे L E D tail lamp with glitter pattern के साथ दिख जाएगा। पीछे भी आपको clear lens semi flexible bulb type indicator मिल जाएगी। फ्रेंड्स, अब बात करें इंजन की तो इस बाइक पे आपको one forty nine point six eight C C single cylinder air cool B S six two point O engine offer की गई है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर मिलेगा fourteen point five P S at eight thousand five hundred R P M पर और मैक्सिमम टॉर्क मिलेगी thirteen newton metre at six thousand R P M पर। बाइक पे आपको किक स्टार्ट की सुविधा दिया गया है और इसी के साथ बाइक पे five speed manual gear box की सुविधा भी मिल जाएगी। और इसी के साथ बाइक पे आपको single barrel under belly sporty exhaust offer किया गया है। तो चलिए बाइक की एग्जॉस्ट नोट एक बार सुन लेते हैं।
दोस्तों अब बात करें रियर सेक्शन की तो यहाँ एक बड़ा सा मडगार्ड दिया गया है और इसी के साथ बात करें रियर टायर की तो पीछे एक सौ दस बाई अस्सी सेक्शन का सत्रह inch tubeless tyre दो सौ तीस एम एम डिस्क के साथ आता है। रियर व्हील पे आर एल पी सेंसर जैसी सुविधा भी मिल जाएगी। रियर सस्पेंशन की बात करें तो पीछे एडजस्टेबल मोनोशॉक एब्जॉर्बर ऑफर किया गया है जो सिटी राइड को ध्यान रखते हुए सॉफ्टर साइड है। पिलियन फुटरेस्ट की क्वालिटी काफी अच्छे है। फ्रेंड्स बात करें सीट की तो इस बाइक पे आपको स्प्लिट सीट देखने को मिल जाएगा जिसके क्वालिटी काफी अच्छे है और क्रूशनिंग भी काफी सॉफ्टर साइड है। अब बात करें मीटर कंसोल की तो इस बाइक पे आपको semi digital instrument cluster offer किया गया है जिसमें यहाँ कुछ टेलटेल लाइट्स जैसे side stand indicator, battery indicator, turn indicator, high beam indicator, engine malfunction light, यहाँ एनालॉग टैकोमीटर और यहाँ digitally gear indicator, speedometer, time, odometer, fuel indicator और यहाँ और कुछ टेलटेल लाइट्स जैसे neutral indicator, A B S indicator, gear shift reminder देखने को मिल जाएगा। और इसी के साथ इस बटन को टॉगल करके trip one, trip two, odometer check कर सकते हैं। फ्रेंड्स बात करें हैंडल बार की तो इस बाइक पे आपको split type clip on handle bar मिल जाएंगे। हैंडल बार के पोजीशन थोड़ा अपराइट होने के वजह से आपको एक स्ट्रेट टाइप राइडिंग पोस्चर दे देगा। स्विच गियर की क्वालिटी काफी डिसेंट है। हैंडल बार के पोजीशन मुझे ठीक ठाक लगा और हैंडल बार के राइट पोजीशन पे इंजन किल स्विच के साथ सेल्फ स्टार्ट बटन मिल जाएगा। मिरर की क्वालिटी ठीक ठाक है। दोस्तों बाइक पे बारह वोल्ट की मेंटेनेंस फ्री बैटरी यूज किया गया है। बाइक की seat height seven ninety mm, ground clearance one sixty five mm, wheel base thirteen fifty two mm and kerb weight one forty K G. बात करें टॉप स्पीड की तो एक सौ बीस किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड आपको इस बाइक से देखने को मिल जाएगा और माइलेज की बात की जाए तो अराउंड पैंतालीस किलोमीटर की माइलेज आपको इस बाइक से मिल जाएगी। कंपटीशन की बात की जाए तो Suzuki Gixxer one fifty, T V S Apache one sixty four V, Yamaha F Z S V four, Hero Xtreme one sixty R जैसे बाइक इसके मेन कंपटीटर है। जीरो टू सिक्सटी इस बाइक की एक्सेलरेशन टाइम है six point three three second. So overall Bajaj Pulsar P one fifty आपको कैसा लगा, आपको इस बाइक पे कौन सा फीचर सबसे अच्छा लगा, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। सो, आज बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट किसी अपडेटेड वीडियोस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद एंड गुड बाय।